हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। देखिए, हम लोग आज यहाँ पे LCM and HCF के बारे में जानेंगे। BPSC TRE के अंदर में LCM and HCF को पढ़ना है और इनके बारे में बेसिक जानेंगे, साथ ही साथ इनसे रिलेटेड जो भी क्वेश्चंस के टाइप हो सकते हैं उन सारे टाइप में से एक एक क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। और वैसे सारे टाइप्स के क्वेश्चंस को एक वीडियो में डिस्कस करना इम्पॉसिबल है, तो जितने क्वेश्चंस हो सकते हैं आज वो क्वेश्चन डिस्कस करते हैं और जो बच जाएगा उनको अगले वीडियो में देखेंगे। चलिए, LCM LCM क्या होता है? तो लोवेस्ट लोवेस्ट कॉमन मल्टीपल, ठीक है। HCF का फुल फॉर्म क्या हो जाता है? तो HCF आपका हो गया हाईएस्ट हाईएस्ट कॉमन फैक्टर, ठीक है। वैसे तो यहाँ पे लोवेस्ट देखने में लग रहा है और यहाँ पे हाईएस्ट लिखा हुआ है, लेकिन जब हम लोग LCM को समझेंगे और HCF को समझेंगे तो LCM जो होता है वो बड़ा नंबर होता है और HCF जो होता है वो छोटा नंबर होता है। LCM क्या होता है? ये बड़ा नंबर होगा और HCF जो होगा वो छोटा नंबर होगा, ठीक है। अभी देखेंगे नंबर्स वगैरह लेके एग्जांपल्स वगैरह। यहाँ पे LCM में लोवेस्ट लिखा हुआ है, लेकिन ये हमेशा HCF से बड़ा होगा और साथ ही साथ नंबर से भी बड़ा रहता है। जिस नंबर का हमें LCM निकालना है उससे भी LCM बड़ा होता है। यहाँ लोवेस्ट पे नहीं जाना है कि लोवेस्ट लिखा हुआ है तो छोटा होगा, और यहाँ पे हाईएस्ट लिखा हुआ है, हाईएस्ट लिखा हुआ है ये, लेकिन जो नंबर दिया हुआ रहेगा उस नंबर से छोटा होता है HCF, जब उस नंबर का हम लोग हाईएस्ट कॉमन फैक्टर निकालेंगे तो। इनको एग्जाम्पल्स के थ्रू समझते हैं। चलिए दो नंबर लेते हैं, एक हो गया आपका चार और एक हो गया आठ, ये दो नंबर है। इन दोनों नंबर का हमें क्या निकालना है? LCM साथ ही साथ HCF. चलिए चार का प्राइम फैक्टराइजेशन कर लेते हैं, तो दो दो हो गया, और चाहे तो और आगे भी जा सकते हैं, है ना। वैसे दो आपका प्राइम फैक्टराइजेशन है तो दो पे ही आके रुक सकते हैं। आठ का करेंगे तो दो से चार बार में डिवाइड होगा, फिर दो से दो, है ना। अच्छा, प्राइम फैक्टराइजेशन का मतलब क्या होता है? प्राइम फैक्टराइजेशन का मतलब ये होता है कि जब किसी नंबर को डिवाइड करेंगे हम तो उस नंबर को हम या तो दो से करेंगे, या तो तीन से करेंगे, या तो पाँच से करेंगे, या तो सात से करेंगे, या फिर ग्यारह से कर सकते हैं, तेरह से कर सकते हैं। मतलब कि ऐसा नंबर से डिवाइड करेंगे जो कि वो नंबर खुद से डिविजिबल हो।
या फिर एक से डिविजिबल हो, उसी नंबर से यहाँ पे डिवाइड करते हैं। देखिए दो दो किसी और नंबर से डिविजिबल नहीं है, है ना, यहाँ पे तो दो ही आया है। और अभी आगे देखेंगे क्वेश्चन हो रहे तो वहाँ पे भी देखेंगे। जैसे कि मान लीजिए नाइन, है ना, नाइन का करेंगे तो तीन से डिवाइड करेंगे। जैसे मान लीजिए कि अठारह, अठारह को अगर करेंगे तो ये आपका नौ से भी डिविजिबल है, लेकिन नौ हमारा प्राइम नंबर नहीं है तो नौ से इसको डिवाइड नहीं करेंगे, समझे। हमेशा प्राइम नंबर से ही डिवाइड करना है। प्राइम नंबर क्या क्या है, तो देखिए तीन है, तीन से कर दीजिए, तीन से करेंगे तो छः बार में कटेगा। छः देखिए प्राइम नंबर नहीं है, ये हो गया आपका प्राइम नंबर, है ना, प्राइम नंबर। तो प्राइम नंबर से ही डिवाइड करना है हमेशा। तो यहाँ देखिए फिर दो से कर सकते हैं, तीन बार में कट जाएगा। तो तीन भी आपका प्राइम नंबर है, दो भी है और तीन भी लास्ट में जो बचा वो भी प्राइम नंबर है। तो इनको अब डिवीजन कर, डिवीजन करने का कोई ज़रूरत नहीं है। बस यहाँ पे ये थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा कि जब भी हम लोग डिवाइड करते हैं, भाग देते हैं, तो वो प्राइम नंबर से भाग देते हैं, समझे। और ये आपका प्राइम नंबर है। आगे भी है, तेरह के बाद सत्रह आपका प्राइम नंबर हो जाएगा, उन्नीस भी आपका प्राइम नंबर हो जाएगा। मतलब कि ऐसा नंबर जो खुद से डिविजिबल हो और किसी से डिविजिबल ना हो, वो प्राइम नंबर है, है ना। और यहाँ पे प्राइम नंबर से ही भाग देते हैं। देखिए चार क्या क्या आ गया, तो चार आपका आ गया दो गुना दो, आठ क्या आ गया दो गुना दो गुना दो, ठीक है। अगर यहाँ पे हमें LCM निकालना हो और HCF निकालना हो, देखिए HCF का सबसे पहले देखते हैं, HCF बराबर, देखिए दोनों में जो कॉमन है, यहाँ पे देखिए दो दोनों में आ रहा है, ये कॉमन है और साथ ही साथ ये वाला दो कॉमन है, तो HCF जो हो जाएगा दो गुना दो। अच्छा LCM क्या होगा, LCM देखिए जो कॉमन है उसको तो लिखेंगे ही, तो दो गुना दो, एक बार ये दोनों मिला के, ये दोनों को मिला के एक दो लिखेंगे और ये दोनों दो को मिला के एक बार लिखे, और यहाँ पे देखिए एक दो बचा हुआ है तो यहाँ पे इनको भी मल्टीप्लाई करना होगा। यहाँ से मल्टीप्लाई करेंगे तो चार हो जाएगा और ये दो दूना चार दूना आठ, मतलब कि HCF कितना आ गया, चार आ गया, और LCM कितना आ गया, आठ आ गया। अब देखिए जो LCM है वो देखिए HCF से बड़ा है, HCF आपका चार ही आया है और LCM जो है वो आपका आठ आ गया है, है ना। मतलब यहाँ पे जो नंबर है उनके बराबर आया है, लेकिन LCM जो होता है वो HCF से हमेशा बड़ा होता है, ठीक है।
अब आगे जो इसमें देखना है, जैसे एक एक और एग्जांपल लेते हैं, छः और आठ, ठीक है, इन दोनों का हमें LCM और HCF निकालना है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, प्राइम फैक्टराइजेशन करेंगे, दो से तीन बार में कट गया, आठ इसको करेंगे तो दो से चार बार में होगा, फिर दो से दो बार में होगा। तो देखिए छः क्या हो गया, दो गुना तीन, आठ क्या हो गया, दो गुना दो गुना तीन, ठीक है। हम्म, अब देखिए LCM, LCM कितना हो जाएगा और HCF, तो देखिए ये एक ही दो जो कि दोनों में कॉमन आ रहा है, है ना। और देखिए अच्छा तीन भी आ रहा है यहाँ पे, तीन कैसे आ गया भाई, सॉरी लिखने में मिस्टेक हो गया है, तीन नहीं होगा यहाँ पे, तीन नहीं होगा, दो होगा, है ना। तो एक ही दो देखिए दोनों में कॉमन आ रहा है, तो HCF क्या हो गया, दो हो गया। जो दोनों में कॉमन आ जाए वो HCF है। और LCM, ये HCF को तो यहाँ पे लिखेंगे ही, साथ ही साथ जो बचा हुआ नंबर है उनको भी लिखना है। तीन देखिए बचा हुआ है, इनको भी मल्टीप्लाई करिए, साथ ही साथ ये वाला दो और गुना ये वाला दो, यहाँ पे देखिए मल्टीप्लाई कीजिए, दो दूना चार या बारह दूना चौबीस, चौबीस आपका LCM हो गया, चौबीस आपका LCM हो गया। और HCF कितना आ गया, दो। यहाँ पे देखिए दो नंबर क्या क्या लिए थे, छः और आठ। HCF जो कि Highest Common Factor है, ये देखिए छः और आठ दोनों से छोटा है। और LCM, LCM देखिए कितना आ गया, चौबीस आ गया, जो कि छः और आठ दोनों से बड़ा है। यहाँ पे जो समझने वाली एक बात है LCM और HCF में, LCM क्या है तो लोवेस्ट कॉमन मल्टीपल है, और HCF क्या है तो Highest Common Factor है। कहने का मतलब ये है ना कि LCM ऐसा नंबर होता है जो कि छः और आठ दोनों के टेबल में आ जाए। क्या बोले, LCM ऐसा नंबर होता है, ऐसा नंबर होता है जो कि जो कि छः और आठ दोनों के टेबल में आ जाए। दोनों के टेबल मतलब समझ रहे हैं ना, पहाड़ा जिसको बोलते हैं, टेबल में आ जाए, है ना। ये LCM जो होता है वो उन दोनों नंबर्स में से बड़े वाले के बराबर भी हो सकता है या फिर उनसे ज़्यादा भी हो सकता है। जैसे पिछले वाले क्वेश्चन में देखे थे कि LCM यहाँ पे आठ था तो और यहाँ पे दो नंबर जो लिए हुए थे वो आठ के बराबर आया था। यहाँ पे जो देखें छः और आठ लिए हैं तो यहाँ पे LCM कितना आया है, चौबीस, जो कि इन दोनों नंबर से बड़ा है, है ना। तो LCM हमेशा बराबर हो सकता है या फिर उससे बड़ा ही होगा, लेकिन उन दोनों नंबर से कभी भी छोटा नहीं होगा। लेकिन HCF देखिए, अब HCF क्या होता है, तो HCF को समझना होगा। HCF ऐसा नंबर होता है जो कि उस नंबर से ये दोनों डिविजिबल हो जाए, मतलब उस नंबर से ये दोनों के ऊपर भाग लग जाए। देखिए अगर तीन ले तो तीन से छः में भाग लगेगा लेकिन आठ में भाग नहीं लगेगा। चार ले, चार से आठ में भाग लग जाएगा लेकिन छः में नहीं लगेगा। उसके बाद फिर पाँच ले तो दोनों में से किसी से नहीं, छः ले तो इसमें लग रहा है तो इसमें नहीं, सात ले तो किसी में नहीं, आठ अगर लेंगे तो सिर्फ इस वाले में, आठ वाले में कट रहा है लेकिन छः में भाग नहीं लग रहा है। दो ही एक ऐसा नंबर है, दो ही एक ऐसा नंबर है जो कि छः में भी भाग लग रहा है और साथ ही साथ आठ में भी भाग लग रहा है। तो HCF समझ में आ गया होगा। HCF मतलब वो छोटा नंबर है ना जिससे कि ये दोनों के ऊपर भाग लग जाए। और LCM क्या बताएं, तो LCM ऐसा नंबर होता है जो कि इन दोनों के टेबल में आता है। इसीलिए LCM जो होता है बड़े वाले नंबर्स के बराबर से हो सकता है या फिर इन दोनों से बड़ा ही होगा। और HCF जो होता है वो छोटे नंबर्स के बराबर हो भी सकता है या फिर उनसे छोटा ही होगा, है ना। तो ये LCM और LCM का कंसेप्ट था, समझे। उम्मीद है कि LCM और HCF समझ में आया होगा। अब देखिए इनसे जो रिलेटेड क्वेश्चंस हो रहे हैं BPSC TRE में पूछे जाते हैं, उनको थोड़ा देखते हैं। चलिए दो नंबर लेते हैं, एक ले लेते हैं आठ और दूसरा बारह, ये दो नंबर है, ठीक है। इन दोनों का थोड़ा रेशियो निकालते हैं। आठ और बारह का अगर रेशियो निकालें तो ये कितना हो जाएगा, चार से कट जाएगा, चार तो सॉरी चार दूना आठ होता है, गर्मी बहुत है यार, चार दूना आठ, चार तिया बारह, तो two is to three ratio हो जाएगा, ठीक है। अब समझिएगा, अगर LCM निकालें इन दोनों नंबर का तो LCM कितना होगा, तो सबसे पहले आठ का प्राइम फैक्टराइजेशन करेंगे, चार दो, ठीक है। बारह का करेंगे तो दो छक्के बारह और ये दो तिया छः, तो आठ का क्या क्या आ गया, दो गुना दो गुना दो, बारह का क्या आ गया, दो गुना दो गुना तीन। देखिए अगर HCF यहाँ से निकाले तो क्या बोले कि दोनों में जो कॉमन आ जाए, तो एक ये वाला कॉमन आ रहा है और एक ये दो कॉमन आ रहा है, है ना। तो क्या क्या कॉमन आया, दो, और इसको गुना करेंगे और जो भी कॉमन आ जाए, तो यहाँ पे एक और दो कॉमन आ रहा है, चार, मतलब HCF कितना हो गया, चार, ठीक है। और जो बच गया ना, देखिए ये दोनों बच गया है, है ना, क्या क्या बचा, दो बचा और तीन बचा।
जो बच गया और यहाँ पे जो रेशियो निकाले हैं, देखिए तो दोनों कॉमन है क्या, दोनों कॉमन है ना। कहने का मतलब ये है कि ये जो रेशियो उन दोनों नंबर के बीच होता है, है ना, जो भी रेशियो गिवन रहता है वो बचा हुआ नंबर होता है, है ना। यहाँ पे देखिए दो और तीन बच गया, कोई ये दोनों का पेयर नहीं बना है, तो ये दोनों नंबर क्या है, बचा हुआ नंबर है। उन्हीं दोनों रेशियो जो वहाँ निकाले उन्हीं दोनों नंबर के बराबर है ना, बराबर है ना। तो ये समझ में आ गया होगा कि रेशियो जो होता है वो बचे हुए नंबर्स के बराबर होता है। यहाँ पे जो एक चीज़ और समझना होगा, HCF निकालें, अच्छा LCM भी निकाल लेते हैं। तो LCM क्या हो जाएगा, दो गुना दो, जो कॉमन है उसको लिख दिए। अब यहाँ पे एक दो बचा हुआ है तो इसको गुना करेंगे और यहाँ पे गुना तीन करेंगे। देखिए ये देखिए तो HCF के बराबर है, है ना, ये HCF के बराबर है ना, यही HCF है आपका HCF। और देखिए ये दो और तीन, देखिए तो रेशियो जो यहाँ पे निकाले थे दो और तीन आया था क्या, मतलब क्या हुआ कि ये दोनों क्या है, ये दोनों क्या है, रेशियो है ना, ये दोनों रेशियो ही है। मतलब कि LCM जो होता है, LCM जो होता है वो HCF गुना रेशियो होता है। जो भी रेशियो उन दोनों नंबर्स का दिया हुआ रहे, दो नंबर रहे या तीन नंबर रहे, तो ये वाला एक फॉर्मूला आपका बन गया। LCM बराबर क्या आ गया, HCF गुना रेशियो। देखिए जैसे इसको क्वेश्चन में अगर बनाए, मान लीजिए कि आपको रेशियो दिया हुआ है टू इस टू थ्री, है ना, ये रेशियो दिया हुआ है और आपका HCF भी दे रखा है। HCF कितना दे रखा है, तो HCF चलिए जो निकाले हैं इसी क्वेश्चन को करते हैं चार। आपको निकालना है कि LCM कितना होगा, ठीक है, LCM कितना होगा। तो LCM निकालने के लिए क्या करेंगे, HCF गुना रेशियो होता है, है ना, तो LCM बराबर क्या हो जाएगा, HCF कितना आया है, तो HCF क्या लिख दिया चार ना, ठीक है, चार गुना रेशियो, तो दो गुना तीन कर देंगे, दो गुना तीन, देखिए तो चार दूना आठ तिया चौबीस LCM आया। देखिए यहाँ पे LCM निकाले हैं ना चौबीस, ये किसके बराबर है, चार दूना आठ तिया चौबीस आया है ना। तो ये एक फॉर्मूला बन गया कि LCM क्या होता है, तो LCM बराबर HCF गुना रेशियो, ठीक है। पहला फॉर्मूला क्या बना, LCM बराबर HCF गुना रेशियो। दूसरा फॉर्मूला आपको याद करना होगा। दूसरा फॉर्मूला क्या होता है, LCM गुना HCF अगर कर देंगे तो ये प्रोडक्ट ऑफ नंबर्स के बराबर हो जाता है, प्रोडक्ट्स ऑफ टू नंबर्स।
ठीक है, देखिए वेरीफाई भी कर सकते हैं। यहाँ पे LCM कितना निकाले हैं, चार निकाले हैं। HCF कितना निकाले हैं, चौबीस निकाले हैं। इन दोनों को मल्टीप्लाई कीजिए, चौबीस चौके इक्यानवे। यहाँ पे जो दो नंबर लिए थे, आठ और बारह लिए थे, बारह अट्ठे कितना होता है, इक्यानवे। देखिए तो दोनों बराबर आया क्या, मतलब कि LCM गुना HCF कितना होता है, प्रोडक्ट ऑफ टू नंबर होता है। ठीक है, अब चलिए क्वेश्चन वगैरह करते हैं। यही दो फिलहाल अभी यूज करेंगे, आगे क्वेश्चंस के हिसाब से कंसेप्ट को देखेंगे। चलिए सबसे पहले क्वेश्चंस को देखते हैं। चलिए देखिए पहला क्वेश्चन को डिस्कस करते हैं। ठीक है, आपके पास रेशियो दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है, थ्री इस टू फोर, और HCF दे रखा है चार। ठीक है, HCF चार दे रखा है तो आपको नंबर्स निकालना है। The number is, number is, number क्या होगा ये आपको निकालना है। तो ये कैसे निकालेंगे, देखिए अभी जस्ट बताएं कि LCM, LCM क्या हो जाएगा, तो HCF चार है गुना जो भी रेशियो है थ्री गुना चार, तो चार तिया बारह चौके अड़तालीस, ये आपका LCM हो गया और ये आपका HCF हो गया। ठीक है, ठीक है, लेकिन आपको यहाँ पे क्या निकालना है, नंबर से निकालना है। तो फर्स्ट नंबर जो होगा, फर्स्ट नंबर जो होगा वो क्या करेंगे, जो भी HCF रहेगा है ना, उनको पहले जो रेशियो में दो दिया हुआ है पहले वाले से गुना कर देंगे, मतलब चार गुना तीन कर देंगे। तो यहाँ से क्या हो जाएगा, चार तिया बारह, ये पहला नंबर हो गया। सेकेंड नंबर निकालना होगा तो क्या करेंगे, जो भी HCF दे रखा है और सेकेंड वाला रेशियो को मल्टीप्लाई कर दो, चार गुना चार मतलब चार चौके सोलह, तो एक नंबर क्या हो जाएगा बारह और दूसरा नंबर क्या हो जाएगा सोलह। तो ये हो गया आपका नंबर्स निकालने का तरीका। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन डिस्कस करते हैं। दूसरा क्वेश्चन, मान लीजिए रेशियो दे रखा है, रेशियो दे रखा है थ्री इस टू टू में, और आपके पास अभी LCM दे रखा है। हर बार HCF दिया हुआ रहता था तो LCM दे रखा है बहत्तर। ठीक है, आपको LCM, अच्छा LCM तो दिया हुआ ही है, HCF निकालना है। क्या निकालना है, HCF बराबर क्या होगा, है ना, ये वाट का साइन है।
तो आपको HCF निकालना है। HCF कैसे निकालेंगे, देखिए LCM का फॉर्मूला पता है ना, LCM बराबर क्या देखें हम लोग कि LCM बराबर होता है HCF गुना प्रोडक्ट, प्रोडक्ट ऑफ रेशियो, है ना, प्रोडक्ट ऑफ रेशियो। यही देखें हम लोग, मतलब कि LCM दे रखा है कितना, बहत्तर, HCF हमें निकालना है, HCF निकालना है गुना प्रोडक्ट ऑफ रेशियो थ्री गुना दो। यहाँ से HCF बराबर क्या हो जाएगा, HCF बराबर हो जाएगा बहत्तर बाय ये कितना है, तीन दूना छः, ठीक है। यहाँ से छः से करेंगे तो बारह छः के बहत्तर, HCF देखिए कितना आ गया, बारह आ गया। मान लीजिए इसी में आगे क्वेश्चन से दिया हुआ रहता फाइंड नंबर्स, नंबर्स क्या होगा, है ना। तो नंबर से निकालने का क्या तरीका है, चलिए बोल देते हैं पहला नंबर। अभी जस्ट पिछले क्वेश्चन में बताया कि जो भी HCF रहेगा उनको आ, पहले वाले नंबर रेशियो में जो दिया हुआ रहेगा उनसे मल्टीप्लाई कर दीजिए। तो HCF कितना है, बारह गुना रेशियो में पहला नंबर कितना है, तीन, बारह या छत्तीस, एक नंबर क्या हो जाएगा छत्तीस, दूसरा नंबर क्या हो जाएगा, तो जो भी HCF है बारह गुना दूसरा वाला रेशियो में क्या दे रखा है दो, दूसरा नंबर क्या हो जाएगा चौबीस, ठीक है। तो ये हो गया सेकेंड टाइप का क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन चलिए, मान लीजिए दो रेशियो दिया हुआ है, दो रेशियो दे रखा है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर तीन है ये, तेरह नहीं है, दो रेशियो दे रखा है, है ना। चलिए बोल दीजिए रेशियो क्या दिया हुआ है, two is to three, ratio बराबर two is to three, LCM आपको दे रखा है चौवन, आपको निकालना है sum of two number, sum of two numbers. ये कैसे निकालेंगे, देखिए सम ऑफ टू नंबर, दो नंबर का योग निकालना है। दो नंबर का योग निकालने के लिए सबसे पहले आपको क्या करना होगा, दो नंबर निकालना होगा। तो नंबर निकालने के लिए आपको क्या निकालना होगा, तो HCF पहले निकालना होगा, है ना। फिर HCF से इस वाले को मल्टीप्लाई करेंगे तो पहला नंबर निकल जाएगा, फिर उसी HCF से इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो दूसरा नंबर निकल जाएगा, फिर जो भी नंबर निकलेगा उनको जोड़ देंगे तो सम ऑफ टू नंबर हो जाएगा। चलिए सबसे पहले HCF निकालते हैं। तो HCF बराबर क्या अभी हम लोग देखें कि जो भी LCM रहेगा उसको डिवाइड कर देंगे प्रोडक्ट ऑफ रेशियो से, मतलब रेशियो के गुना से।
है ना। देखिए LCM क्या दे रखा है, चौवन बाय दो गुना तीन, तो चौवन बाय छः, छः से कट जाएगा नाइन। HCF कितना हो गया, नौ हो गया। अब पहला नंबर कितना हो जाएगा, हो जाएगा बताइए, फर्स्ट नंबर नौ को पहले दो से करेंगे तो अठारह हो जाएगा। सेकेंड नंबर कितना हो जाएगा, तो सेकेंड नंबर आपका फिर इसी नौ से तीन को करेंगे, है ना, तो नौ तिया सत्ताईस। अब इन दोनों का जोड़ निकालना है हमें, अठारह प्लस क्या कर देंगे, सत्ताईस कर देंगे, तो आठ सात पंद्रह और दो एक तीन एक चार, मतलब सम कितना निकल गया, पैंतालीस निकल गया। तो ये आंसर हो गया, है कि नहीं, समझ में आ रहा होगा, ठीक है। और क्या क्वेश्चंस वगैरह इसमें आते हैं, तो देखिए मान लीजिए दो नंबर दिया हुआ है, है ना, एक दिया हुआ है अट्ठाईस, दूसरा बयालीस। आपको क्वेश्चन से निकालना होगा, find the, find the ratio of LCM and HCF. LCM और HCF का रेशियो निकालना है, ठीक है। तो इन दोनों नंबर का निकालना होगा हमें, LCM और HCF भी निकालना होगा। तो LCM कैसे निकालेंगे और HCF कैसे निकालेंगे, तो सबसे पहले क्या करेंगे, प्राइम फैक्टराइजेशन जो आपको बताए। चलिए दो से करना होगा चौदह, फिर दो से करेंगे सात, सात प्राइम नंबर है तो आगे डिवाइड करने का ज़रूरत नहीं है। बयालीस को करेंगे फिर दो से, फिर ये इक्कीस बार में हो जाएगा। इक्कीस किससे डिवाइड होगा, तो तीन से होगा। सॉरी फैन बंद करना होगा, ठीक है। तो सात फिर से प्राइम नंबर है तो इसको डिवाइड करने का आगे ज़रूरत नहीं है। तो अट्ठाईस क्या आ गया, अट्ठाईस बराबर दो गुना दो गुना सेवन, बयालीस बराबर क्या हो जाएगा, दो गुना तीन गुना सेवन। तो बताइए H C F, H C F बराबर क्या हो जाएगा, कॉमन देखेंगे, एक ये मिल रहा है, आगे क्या मिल रहा है, सात मिल रहा है, तो दो गुना सात मतलब क्या हो गया, चौदह। LCM कितना हो जाएगा, LCM बराबर जो भी HCF आया चौदह गुना जो बच गया है, देखिए क्या क्या नंबर बचा है, एक दो बचा है, दो, और क्या नंबर बचा है, तीन बचा है, तीन, है ना। तो चौदह दुना बयालीस और बयालीस गुना तीन, बयालीस गुना तीन, तीन दुना छः, चार तिया बारह, एक सौ छब्बीस। LCM भी निकाल लिए और HCF भी निकाल लिए। अब हमको रेशियो निकालना है, है ना। दोनों को डिवाइड कर दो, दोनों को डिवाइड कर दो, है ना। Find the ratio of LCM and HCF है, दोनों मिल ही गया है, एक सौ छब्बीस बाय क्या कर देंगे, चौदह कर देंगे, जो भी आएगा वही रेशियो हो जाएगा। तो चौदह नामा क्या होता है, छब्बीस से, है ना, मतलब क्या आ गया नाइन इस टू वन, यही हमारा क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा, समझे। चलिए आज यही तक रहने देते हैं और अगले वीडियो में और भी टाइप्स के क्वेश्चंस वगैरह करते हैं। चलिए फिर थैंक यू. कैसा लगा वीडियो आपको बताइएगा। चलिए।